राधे राधे एवरीवन, ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। फ्रेंड्स, सावन अधिक मास पूर्ण होने वाला है, चार पांच दिन ही बचे हैं। तो अभी अगर आप सावन अधिक मास में कोई व्रत, पूजा, स्नान, तप, दान आदि नहीं कर पाए हैं तो आप सिर्फ पांच दीपक दान करें, जिससे आपको संपूर्ण अधिक मास की पूजा का फल प्राप्त हो। तो ये दीपक हमें कैसे दान करने हैं, कहाँ दान करने हैं और किस समय दान करने हैं, किस दिन दान करने हैं, ये संपूर्ण जानकारी आपको आज की वीडियो में मिलेगी। वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें, वीडियो बहुत छोटा सा ही है। तो देखिए, सबसे पहले पांच दीपक हम ले लेंगे, मिट्टी के या आटे के कोई भी दीपक आप ले लीजिए। उसमें हम बाती लगा लेंगे। तो यहाँ पर देखिए, रुई की हमें बाती लगानी है। फिर हम इसमें तेल भर लेंगे। आप चाहें तो देसी घी इसमें डाल सकते हैं, तिल का तेल डाल सकते हैं, या तो आप सरसों का तेल डाल सकते हैं। जो भी आपका सामर्थ्य हो उसके हिसाब से आप इसमें तेल डाल लीजिए। अभी देखिए, पांचों दिए तैयार हो गए हैं। अब हम इसमें सफेद तिल डालेंगे। तो भोग स्वरूप हमें सफेद तिल इसमें डालने हैं। भगवान विष्णु की पूजा में सफेद तिल का बहुत अधिक महत्व है, तो तिल आप जरूर डालें। और देखिए, ये जो पांच दीपक हैं ये आपको भगवान शिव शंकर के साथ साथ भगवान विष्णु दोनों की पूजा का फल देंगे। तो यहाँ पर हमें दीपक का पूजन करना है। भोग हमने समर्पित कर दिया है। अब हम रोली से, हल्दी से तिलक लगा देंगे। आप चाहें तो आप दिए जलाने के बाद अलग अलग इनका पूजन कर सकते हैं। जहां भी दिया जलाएं वहां पे पूजन कर लें, या आप इकट्ठा इनका पूजन करके फिर इन्हें जला दें। आप देखिए, पांचों दीपक तैयार करके हम इनको इस तरह से थोड़ा सा जल वार के और इनको मिनस देंगे, क्योंकि कभी भी कोई भी दान करते हैं ना, उसको पहले मिनस देते हैं। तो ये पांच दीपक हमारे तैयार हो गए हैं। अब ये सभी दीपक हमें अलग अलग जगह पर दान करने हैं। तो ये दीपदान हमें कहाँ करना है और कब करना है, तो देखिए, अधिक मास के जो आखिरी पांच दिन है, 12 अगस्त से 16 अगस्त तक, आप किसी भी दिन ये दीपदान कर सकते हैं। दीपदान हमेशा अंधेरे में ही किया जाता है। तो जिस दिन भी आप ये दीपदान करें, या तो सुबह सूर्य उदय होने से पहले आप दीपदान करें, या फिर शाम को सूर्यास्त होने के बाद आप ये दीपदान करें। अब ये दीपदान हमें कहाँ कहाँ करने हैं ये हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम तुलसी जी में दीपदान करेंगे। तुलसी जी हम सभी के घर में होती हैं, तो तुलसी जी में आप दीपदान कीजिए। फिर हम शिवालय में दीपदान करेंगे। जो भी मंदिर आपके घर के आसपास हो, भगवान शिव शंकर के मंदिर में हमें एक दीपदान जरूर करना है। तो एक दीपदान हमने मंदिर में कर दिया है। मंदिर में ही आपको केले का पेड़ भी मिलेगा, तो आप केले के पेड़ में दीपदान करें, क्योंकि केले के पेड़ में भगवान विष्णु का वास होता है। और साथ में वहीं पर आपको पीपल का पेड़ मिल जाएगा। पीपल के पेड़ में ब्रह्मा, विष्णु, महेश तीनों का वास होता है, तो पीपल के पेड़ में भी दीपदान करना बहुत ज्यादा शुभ माना जाता है। और ये सभी पेड़ आपको ना मंदिर में ही मिल जाएंगे। तो पीपल के पेड़ में हमने दीपदान कर दिया है। साथ ही आंवले के पेड़ में दीपदान करना भी बहुत ज्यादा शुभ माना जाता है, तो आप आंवले के पेड़ में दीपदान करें। इस तरह से हमें पांच दीपदान करने हैं। इनमें से अगर कोई भी देववृक्ष आपको नहीं मिलता है तो वो दीपदान आप अपने घर के मंदिर में कर सकते हैं। तो आप मान लो आपको आंवले का पेड़ नहीं मिला या केले का नहीं मिला, तो वो दीपदान आप अपने घर के मंदिर में कर लीजिए। इस तरह से हमें ये पांच दीपक दान करने हैं और ये पांच दीपक दान करने से हमें अधिक मास का संपूर्ण फल प्राप्त होगा। तो ये अभी सिर्फ पांच दिन बचे हैं, इनमें से किसी भी दिन आप ये पांच दीपक जरूर दान करें।
अधिक मास में दीपदान करने का कितना महत्व है ये तो आप सभी जानते हैं। तो दीपदान की ये सरल विधि आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। अगर ये वीडियो आपको यूजफुल लगी हो तो प्लीज प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और हम महिलाएं घर में तीज त्योहार कैसे करते हैं ये देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव।